Welcome friends in health rainbow. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन के बारे में। हम बात करेंगे क्या होता है, इसकी क्यों ज़रूरत होती है, महिलाओं के लिए क्यों इम्पोर्टेंट है, इसका लेवल कम होगा ज़्यादा होगा तो क्या होगा, इसके असंतुलन के क्या कारण और लक्षण होते हैं, कौन से खाद्य पदार्थों में ल्यूटीनाइजिंग हार्मोन अधिक होता है और कैसे आप Naturally अपने न, जो ल्यूटीनाइजिंग हार्मोन को आप कैसे बैलेंस कर सकते हैं। ल्यूटीनाइजिंग हार्मोन का जो संबंध होता है पिट्यूटरी ग्लैंड से होता है। पिट्यूटरी ग्लैंड जो ब्रेन में होता है, क्योंकि पिट्यूटरी ग्लैंड जो होता है ल्यूटीनाइजिंग हार्मोन को बनाने में काफ़ी मदद करता है। साथ साथ में ये जो ऐसा हार्मोन होता है जो रिप्रोडक्शन के लिए सबसे जिम्मेदार हार्मोनों में से एक होता है। यदि हम बात करें आपको ल्यूटीनाइजिंग हार्मोन टेस्ट की आवश्यकता क्यों होती है, तो यदि आप 12 महीने का आपने अनप्रोटेक्टेड सेक्स किया है फिर भी आप प्रेग्नेंट नहीं हो पाए हैं, आपका मासिक धर्म अनियमित है, मतलब कभी महीने में 3 बार 2 बार आता है, कभी महीने में आता ही नहीं है, या फिर आपके पीरियड्स रुक गए हैं, या फिर आप जो है मेनोपॉज में एंटर हो गए हैं। यदि हम बात करें इसके अन्य उपयोगों की, तो ये भी बताता है कि बांझपन का कारण क्या है, मतलब इनफर्टिलिटी क्यों हो रही है, साथ में अंडा कब रिलीज होता है, अंडा रिलीज होने का समय बेस्ट समय कौन सा है, मासिक धर्म जो होता है वो एबनॉर्मल के क्या कारण हो सकते हैं, या मेनोपॉज वगैरह में आप एंटर हुए हैं कि नहीं हुए। उसके साथ साथ में ये भी बताता है कि सेक्स ड्राइव में अगर कमी है तो उसके क्या कारण हो सकते हैं। पिट्यूटरी डिसऑर्डर के बारे में भी बताता है। साथ में ये जो बच्चे काफ़ी समय पहले ही जिनके अंदर यौन डेवलपमेंट हो जाता है या फिर बहुत डिले यौन डेवलपमेंट होता है उसके बारे में भी बताता है। अगर हम बात करें कि महिलाओं में ल्यूटीनाइजिंग हार्मोन की क्या भूमिका होती है, ये क्या करता है, इसका क्या फंक्शन होता है, तो इसका जो काम होता है महिलाओं में जो LH जो होता है ल्यूटीनाइजिंग हार्मोन, मासिक धर्म चक्र जो होता है मेंस्ट्रुअल साइकिल पीरियड, उसको नियंत्रित करता है। साथ साथ में ये ओवरी से अंडा रिलीज करने में मदद करता है और ओव्यूलेशन मतलब अंडा रिलीज होने से ठीक पहले इसका जो लेवल होता है काफ़ी तेज़ी से बढ़ता है। साथ साथ में ये यौन डेवलपमेंट मतलब शारीरिक डेवलपमेंट, ब्रेस्ट तथा शारीरिक जो डेवलपमेंट होता है पुरुषों में जैसे बाल निकलना, उसको प्रभावित करता है। साथ साथ में मासिक धर्म चक्र जो होता है उसको नियंत्रित करता है और फॉलिक स्टिमुलेटिंग हार्मोन उसमें भी काफ़ी मदद करता है। साथ में प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन जो होता है उसकी रिलीज में भी ये मदद करता है। अगर हम बात करें पुरुषों में ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन की क्या भूमिका होती है, तो इस ये पुरुषों में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जो होता है उसके डेवलपमेंट में मदद करता है, जिससे क्या होता है आगे चल के शुक्राणु जो स्पर्म्स होते हैं उनके प्रोडक्शन में काफ़ी हद तक मदद मिलती है। यदि हम बात करें ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन अधिक होगा तो क्या होगा, उसकी वजह से कुछ बीमारियां होंगी, जैसे कि आप मेनोपॉज में जल्दी एंटर हो जाएंगे, आपको पीसीओडी वगैरह हो सकता है, पिट्यूटरी का कैंसर भी हो सकता है, या फिर टर्नर सिंड्रोम या क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम जो बीमारियां होती हैं वो भी हो सकती हैं, या फिर जो आपका लड़कियों और बच्चों में क्या होता है यौन डेवलपमेंट होता है वो अबनॉर्मल हो सकता है।
यदि हम बात करें ल्यूटीनाइजिंग हार्मोन कम होगा तो क्या होगा, लो LH सिम्टम्स के बारे में, तो इसमें पिट्यूटरी डिसऑर्डर बताता है, स्ट्रेस या कुपोषण की वजह से ऐसा हो सकता है। साथ में हाइपोथैलेमिक फेलियर जो ब्रेन में ही होता है, हाइपोथैलेमस रीजन, उसके फेलियर की वजह से भी ऐसा हो सकता है। यदि हम बात करें इसके लिए कौन सी जांच करवाएं तो उसके लिए सीरम LH test होता है, ल्यूटीनाइजिंग हार्मोन टेस्ट, उससे पता चल सकता है। इसकी जो normal range होती है, जब ब्लीडिंग होती है मेंस्ट्रुअल साइकिल, उस दौरान इसका जो लेवल होता है 8.7 से 76.3 आयु पर लीटर होता है और उसके बाद में मेंस्ट्रुअल पीरियड जब खत्म हो जाता है उसके बाद में 0.5 से 16.9 होता है और प्रेग्नेंट वुमेन में इसका लेवल थोड़ा कम होता है, 1.5 होता है। साथ में जो वुमेन जो होती है मीनोपॉज में एंटर हो जाती है रजोनिवृत्ति में, तो उसमें इसका लेवल 15.9 से लेकर 54 हो सकता है। यदि हम बात करें ल्यूटीनाइजिंग हार्मोन असंतुलन के क्या कारण हो सकते हैं, हो सकता है आपका अधिक वजन हो, मोटापा, या फिर आपको पीसीओडी की बीमारी हो, ये बहुत मुख्य कारण होता है पीसीओडी। अनबैलेंस डाइट है, आपको कुछ जन्मजात बीमारियां जैसे कि टर्नर सिंड्रोम, डाउन सिंड्रोम, आपका जो पिट्यूटरी या हाइपोथैलेमस रीजन सही से काम नहीं कर रहा है, आपको हाई ब्लड प्रेशर है, स्तनपान करवाते हैं या फिर रजोनिवृत्ति की वजह से या कुछ दवाइयों की वजह से भी ऐसा हो सकता है। आपको कैसे पता चलेगा कि आपका ल्यूटीनाइजिंग हार्मोन लेवल असंतुलित है, तो उसके क्या लक्षण होते हैं, तो उसकी वजह से क्या होता है कि आपका जो मासिक धर्म होगा वह अबनॉर्मल होगा। साथ साथ में मासिक धर्म के दौरान हो सकता है बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो, बहुत कम ब्लीडिंग हो। 12 महीने की कोशिश के बाद भी आप गर्भवती नहीं हो पाई हैं, आपके पीरियड्स रुक गए हैं, मीनोपॉज में एंटर हो गए, आपके मूड में बदलाव, चिड़चिड़ापन रहता है, कम यौन इच्छा है, थकान बहुत ज़्यादा रहती है, डिप्रेशन या चिंता जैसी समस्या हो सकती हैं इसकी वजह से, या फिर आपकी त्वचा में भी कोई बदलाव हो सकता है। अगर हम बात करें आप अपने ल्यूटीनाइजिंग हार्मोन को Naturally कैसे बैलेंस कर सकते हैं, तो उसके लिए डाइट काफ़ी अहम भूमिका निभाती है। अगर हम बात करें कौन से खाना खाना चाहिए, तो आपको विटामिन बी सिक्स के जैसे जई, केला, पीनट्स वगैरह, या फिर विटामिन डी में अंडा, मछली या फिर मांस, चिकन वगैरह जो होता है काफ़ी हद तक आपको मदद करेगा। उसके अलावा दूध, दही, बादाम, पल्सेस में बीन्स, सोया बीन्स या फ्लैक्सीड वगैरह आप ले सकते हैं। इससे जो आपका होगा हार्मोन लेवल जो होगा काफ़ी हद तक बैलेंस रहेगा। उसके अलावा फ्रूट्स वगैरह भी आप खा सकते हैं, सोया प्रोडक्ट्स भी या गार्लिक। यदि हम बात करें और क्या कर सकते हैं, तो उसके लिए एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा इसमें इंपॉर्टेंट होती है और स्ट्रेस से जितना हो सके उतना बचें। उसके अलावा आपको ज़्यादा मीठा खाना नहीं खाना है, प्रोसेस फूड जैसे समोसा, बर्गर, पिज़्ज़ा, चिप्स वगैरह इनका कम सेवन करना है। ज़्यादा ऑयली खाना आपको नहीं खाना है, ज़्यादा चटपटा खाना भी आपको कम खाना है। उसके अलावा यदि स्मोकिंग करते हैं, अल्कोहल लेते हैं, तो आपको कम मात्रा में ही लेना है और कॉफ़ी भी लिमिटेड सेवन करना। तो इससे रिलेटेड अगर आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करना ना भूलें। With thank you very much for watching healths rainbow.